भारतिये टेनिस स्टार सान्या मिर्जा और पाकिस्तानी क्रिकेटर शोयब मलिक के अलग होने की अफवाई हैं जोरों पर हैं पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स में भी दोनों की शादी तूटने की खबरों का लगातार दावा किया जा रहा है दरसल सान्या मिर्जा कुछ समय से लगातार सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी पोस्ट शेयर कर रही थी जिसको देख लोग अंदाजा लगाने लगे थे कि शोयब मलिक और सान्या मिर्जा की जिन्दगी में कुछ ठीक नहीं चल रहा है दोनों से जुडी इन अफवाहों के बीच अप सान्या मिर्जा और सोयब मलिक के करीभी दोस्त ने ये खुलासा किया है कि दोनों का जल्द ही तलाक हो जाएगा वहीं शोयब की टीम के एक सदस्य ने ये भी बताया है कि आधारिक तौर पर दोनों का तलाक हो गया है सूत्रों के अनुसार सान्या इस समय दुबई में है जबकि शोएब मलिक फिलहाल पाकिस्तान में है हाल ही में सान्या मिर्जा ने सोशल मीडिया पे बेटे इजहान के साथ प्यारी सी एक फोटो शेयर कर लिखा था मुमिंट्स जो इन मुश्किल भरे दिनों से निकालते हैं आपको बता दें कि पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि शोएब मलिक किसी दूसरी लड़की को डेट कर रहे है और इसी वज़स से दोनों के रिष्टों में खटास आई है हलांकि दोनों ने पाकिस्तानी मीडिया में आई इन रिपोर्ट्स पर अभी तक कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है वैसे तलाक की अफ़ाहों के बीच मॉडल आईशा कमर के साथ रिष्टों को लेकर मलिक का इंटिव्यू वाइरल हो रहा है इसमें मलिक ने खुलासा किया था कि आईशा ने फोटो शूट के दौरान मीरी बहुत मदद की थी दरसल 2021 में मलिक ने आईशा के साथ बोल फोटो शूट करवाय था और अब ये सभी तस्वीरें सोशल मीडिया में वाइरल हो रही है 12 एप्रिल 2010 को हाइदराबाद में शूएब मलिक और सान्या मिर्जा शादी के बंधन में बंधे थे और करीब 10 साल बाद उनके बेटे इजहान का जन्म हुआ था